हलो किसान भाईयों मेरा नाम राकेश कुमार केवट है और M.B.A. सब्जी वाला चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको खर्पत्वार नियंत्रण के बारे में विस्तित जानकारी बताएंगे कि कैसे हम कम लागत में और कम समय में बहुत अच्छी तरह से खर्पत्वार क भी देख सकते हैं यहां जहां नाली में मल्चिंग लगा हुआ है इस सैट देखेंगे तो नाली में मल्चिंग लगा हुआ है यह दोनों कराप साथीों एक ही दिन का ट्रांस्पलांटिंग है अब जानना चाहेंगे इसके बारे में डिटे recipes यहां हमारे किसान भाई नरेंदर के वाट उपस्थित है आए चलते हैं उनसे मिलते हैं हलो सर नमस्ते मेरा नाम राकेश के वाट है और मैं MBS अबजी वाला चैनल से आया हूं क्या बताएंगे सर वहां हम आपके यहां मिर्ची का जो खेत देखें हैं हुआ हां मल्ची नहीं लगा हुआ है और यहां मल्ची लगा हुआ है इसके बारे में अभी डिटेल से बताएंगे इसे प्या फाइदा होगा नाली में मलचींग डालने से बहुत अच्छा रिस्पोंस मिला सा जैसे हम लोग खर्पतवार का पैसा लगता है उसमें लेवर कास्ट और जो आता है उसका क्या बोलते हैं कैमिकल बहुत खरचाता है उसके बाद भी हर 15 दिन बाद खर्पतवार फिर से अपनी जगह पर आ जाते हैं लेकिन जब से हमने इसका उप्योग किय है हम देख रहे हैं हर्पतवार की कोई समस्या नहीं है और जो भर वार्पतवार जब लैभाश्ट रहता है वसकी इसमें कि पूई परकार का दिए और सबसें हो два stop ते निवर छय रोल बल्च झ ऑटे ठीक है इसके अलावा खर्पतवार के अलावा और इसमें किया याइस फाइदा होते जैसी से कुछी कीट व्हें जो रहते हैं सकी रहते हैं गेर रहते हैं तो पॉदे पर टेक करते हैं और जैसे रहते होते हैं अगर यहां बटारहा था बहुत अच्छा पाइदा हुआ है अभी सर हम देख रहे हैं कि जैसे हम पूरे एक नाली की बात करें एक लाइन की बात करें तो उसमें पूरा पाउधा एक समान है यह कैसे है सर एक्चुल में हम यहां पर खेती करते हो ड्रिप इरिगेशन के अंतरगात आता है जिए स्पाँ है कि तो हम जब जों से हमारा सिस्टर मों पास लगा हुआ है हम जब आप देखते हैं हर यह बर्लसम में बराबर subscribe और व अबर आपर उसनले दिख रहा आए जिसर और इसमें जितने भी छेद रहते हैं इनमें सभी छेद से बराबर मातर में पाण निकलती है एक बराबर अच्छे सर ये देख रहे हैं कि एक पौधा कुछ डिफेक्ट लग रहे हैं ये क्या है ये जो पौधे है ना इसमें थोड़ा बहुत वाइरस का सिकायत आ रहा है इसका वज़ाई यह है क्योंकि अभी चार दिन पहले बहुत ज्यादा उमस की गर्मी पड़ रही थी अगर आप देखा जाए मिर्ची में करेला में अगर टेंप्रेचर बहुत ज्यादा होता है तो थोड़ा सा पत्ते में वाइरस की समस्या दिखती है लेकिन अभी जाएसे थीक है मौसम धंडा है तो यह शिकाया तब कम आएगी देखनों को अच्छा इसके कंट्रोल के लिए अब क्या प्रिकासन यूज लेते हैं या कौन सी केमिकल चलाते हैं पहले तो हम सबसे पहले द जिन पर हम सकिंग को कंट्रोल करने के लिए केमिकल डालना पड़ता है जिससे रिचल्ट अच्छा रहता है